हमने देखा कि जनसंख्या में किस तरह से परिवर्तन होता है और ये परिवर्तन जो है वो वृद्धि के रूप में भी देखने को मिला और कमी के रूप में भी। और हमने ये भी देखा कि ये जो जनसंख्या वृद्धि का प्रतिरूप है वो स्थान के आधार पर और समय के आधार पर हमें अलग-अलग देखने को मिला। मतलब हर क्षेत्र में हम विश्व के किसी भी भूभाग में चले जाएं तो हर देश में, हर राष्ट्र में जनसंख्या वृद्धि की दर जो है वो अलग-अलग है। और जब से मानव की उत्पत्ति हुई है तब से लेकर वर्तमान समय तक भी हमने देखा कि जनसंख्या वृद्धि की जो दर है वो किस दर से उसमें हमें परिवर्तन देखने को मिला है। अब आ, हम जब बात कर रहे हैं कि जनसंख्या जो है वो परिवर्तित होती है तो इसी संदर्भ में हम देखते हैं जो हमने समय के अनुसार बात की, और यदि हम क्षेत्रीय आधार पर भी बात करें, स्थान के भी आधार पर, तो कोई ग्रामीण क्षेत्र या कोई पिछड़ी अर्थव्यवस्था वाला जो देश होता है वहाँ पर हम देखते हैं कि वहाँ की जो जनसंख्या वृद्धि है वो हमें धीमी गति से मिलती है। दोनों ही हो सकता है। कारण ये कि प्राकृतिक वृद्धि जो है, जब हम प्राकृतिक वृद्धि की बात करते हैं तो वहाँ पर हमें उच्च जन्म दर मिलता है और उच्च मृत्यु दर, क्योंकि प्रारंभ में वो अर्थव्यवस्था जब ग्रामीण अर्थव्यवस्था है वहाँ पर शिक्षा का उतना अधिक विस्तार नहीं हुआ होता है, ना ही किसी प्रकार की टेक्नोलॉजी विकसित होती है। तो हम देखते हैं कि चूँकि लोग कृषि से बहुत अधिक जुड़े हुए होते हैं तो उसमें ये मेंटालिटी होती है वहाँ पर की जनसंख्या में, वहाँ रहने वाले व्यक्तियों में कि वो ज़्यादा से ज़्यादा, चूँकि कृषि के लिए हमको बहुत अधिक हैंड चाहिए, श्रम की आवश्यकता होती है, तो ये जो समाज है वो जन्म दर को उच्च रखता है, या हम ये कहें कि इस समाज में, इस खेतीहर समाज में हमें उच्च जन्म दर मिलता है। और चूँकि शिक्षा का विस्तार नहीं है, स्वास्थ्य सुविधाओं का उतना अधिक विस्तार नहीं हुआ होता, इसलिए हम देखते हैं कि इस प्रकार के समाज में हमें मृत्यु दर भी, डेथ रेट भी हमें बहुत हाई मिलती है या उच्च मृत्यु दर मिलती है। लोग पैदा होते समय, मतलब जन्म के ही समय बहुत मृत्यु हो जाती है, चाहे हम माता की कहें या शिशु की कहें, उचित स्वास्थ्य सुविधाओं के अभाव में, या जो बीमारियां घेर लेती हैं कुपोषण के अभाव में, अकाल, महामारी, इस टाइप की जो सिचुएशन आती है उसमें उचित स्वास्थ्य सुविधाएं नहीं मिलने के कारण बहुत लोग जो हैं वो मृत्यु के शिकार हो जाते हैं। इसी कारण से मृत्यु दर भी हमें उच्च मिलती है।
लेकिन जैसे जैसे वो समाज, ऐसा तो नहीं है कि समय तो परिवर्तनशील है, वो समाज भी कांस्टेंट रहे ऐसा नहीं है, वो भी विकास की अलग-अलग अवस्थाओं को प्राप्त करता है। और इन अवस्थाओं से गुजरते हुए हम देखते हैं कि जैसे हम यदि अपने मान, मानव के इतिहास की ही बात करें तो जब से आदि मानव या वनमानुष के युग से आज वर्तमान सभ्य समाज की ओर जो हम बढ़ रहे हैं, तो हम देखते हैं कि हमने अलग-अलग विकास की अवस्थाओं को पार किया है और तब हम इस अवस्था पर पहुँचे हैं। तो हम एक पिछड़ी अर्थव्यवस्था से एक विकसित अर्थव्यवस्था तक की बात करते हैं, तो इनके बीच की जो स्थिति होती है उसे हम संक्रमण कहते हैं। मतलब हम बहुत ज़्यादा पिछड़ी अर्थव्यवस्था में हैं और एक समाज जो है वो बहुत विकसित अर्थव्यवस्था में है। तो ऐसा तो नहीं है कि कोई समाज जो है वो एकदम जंप लगाकर विकसित अर्थव्यवस्था में पहुँच जाए। उसके बीच में एक और स्टेज होती है, एक और अवस्था होती है जिसे हम संक्रमण कहते हैं, ट्रांजिशन। तो इसी संदर्भ में आज हम देखते हैं जनसंख्या संक्रमण सिद्धांत या पॉपुलेशन ट्रांजिशन थ्योरी। ये जनसंख्या संक्रमण सिद्धांत जो है वो सबसे पहले आ, इस सिद्धांत का प्रतिपादन हम कह सकते हैं कि किसने आ, इस सिद्धांत को दिया, तो 1929, 1929 में डब्ल्यू एस थॉम्सन ने सबसे पहले इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया और उसके बाद 1945 में फ्रैंक डब्ल्यू फ्रैंक डब्ल्यू नोटेस्टीन ने इस सिद्धांत में संशोधन किया है और तब से हम इसे नोटेस्टीन का ही जनसंख्या संक्रमण सिद्धांत के नाम से जानते हैं। और ये सिद्धांत हमें यही बताता है, या हम कहें कि इस सिद्धांत के अनुसार जो पिछड़ी अर्थव्यवस्था वाले देश होते हैं, पिछड़ी अर्थव्यवस्था वाले राष्ट्रीय क्षेत्र, हम किसी भी संदर्भ में बात कर सकते हैं, तो हम देखते हैं या तो पिछड़ी अर्थव्यवस्था कहें या कोई गरीब व्यक्ति या गरीब परिवार कहें या किसी हम ग्रामीण क्षेत्र की बात करें, तो इन क्षेत्रों में जो प्रजननता दर होती है, फर्टिलिटी रेट होती है, वो एक विकसित अर्थव्यवस्था या एक शिक्षित परिवार हम कह सकते हैं और एक शहरी या औद्योगिक क्षेत्र, इन क्षेत्रों में पिछड़े क्षेत्रों की तुलना में हमें प्रजननता दर या फर्टिलिटी रेट जो है वो कम देखने को मिलती है। और इसी इसमें हम देखते हैं कि जो विकसित अर्थव्यवस्था होती है वहाँ पर इस संदर्भ में हम बात करते हैं कि ये जो सिद्धांत है, इस सिद्धांत, यह जो सिद्धांत है ये जनसंख्या का वर्णन करता है।
मतलब पूरी तरह से कि जनसंख्या किस अर्थव्यवस्था में है और आगे चलकर धीरे-धीरे क्रमशः वह विकास की किन अवस्थाओं को पार करता हुआ किस स्टेज में जाकर पहुंचता है। तो ये जनसंख्या का वर्णन तो करता ही है और इस सिद्धांत के माध्यम से हम भविष्य में जनसंख्या का पूर्वानुमान भी लगा सकते हैं कि आगे चलकर किसी समाज या राष्ट्र की जो जनसंख्या है वो जन, जनसंख्या की या जनसंख्या संक्रमण की किस अवस्था में पहुंचेगा। तो जनसंख्या का पूर्वानुमान भी इस सिद्धांत के माध्यम से लगाया जा सकता है। साथ ही ये सिद्धांत जो है वो हमें यह भी बताता है कि जैसे ही कोई समाज खेतीहर होता है या अशिक्षित होता है या ग्रामीण समाज होता है तो वहाँ पर हम कहें कि उन्नति की दशा में या विकास की दशा को पार नहीं आ, किया होता है, तो वो ग्रामीण खेतीहर समाज, अशिक्षित समाज जो है वो उन्नति करके या विकास करके, विकास के द्वारा जैसे ही वो किसी शहरी या औद्योगिक समाज या शिक्षित आ, समाज की ओर कदम रखता है तो वहाँ पर जो पहले उच्च जन्म दर और उच्च मृत्यु दर मिलती थी, अब वो आ, इसमें ये परिवर्तन देखने को मिलेगा कि वो जो उच्च जन्म दर और उच्च मृत्यु दर है वो निम्न जन्म दर और निम्न मृत्यु दर में परिवर्तित हो जाता है। तो ये जनसंख्या संक्रमण सिद्धांत हमें यह भी बताता है कि आ, कैसे किसी विकसित समाज या पिछड़े हुए समाज दोनों में हमें प्रजननशीलता की दर, फर्टिलिटी रेट और बर्थ रेट और डेथ रेट या जन्म दर और मृत्यु दर दोनों में हमें कैसे असमानता देखने को मिलती है। अब हम ये देखते हैं, अभी हमने बात की थी कि कोई भी जो पिछड़ा समाज है, ग्रामीण खेतीहर समाज है, वो एक जंप लगाकर ही किसी नगरीय औद्योगिक समाज में प्रवेश नहीं करेगा। धीरे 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 विकास की अलग-अलग अवस्थाओं को पार करता हुआ वो क्रमशः हम बात करेंगे एक विकसित अर्थव्यवस्था तक पहुंचता है। तो ये अलग-अलग हम जनसंख्या संक्रमण सिद्धांत में यही देखेंगे कि ये जो जनसंख्या है ये अलग-अलग अवस्थाओं से, विभिन्न अवस्थाओं से होकर गुजरती है। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि एक ग्रामीण खेतीहर समाज दिखाया जा रहा है और दूसरी तरफ आपको दिख रहा है नगरीय औद्योगिक समाज। इन दोनों के बीच मतलब एक अवस्था तो हो गई इस ग्रामीण खेतीहर समाज की और दूसरी अवस्था हो गई नगरीय औद्योगिक समाज की। ये दो अलग-अलग अवस्थाएं हमें देखने को मिल रही हैं और इन दोनों अवस्थाओं के बीच में हमें एक संक्रमण की अवस्था देखने को मिल रही है और इसे ही हम कहते हैं जनांकिकीय संक्रमण की अवस्था।
तो नोटेस्टीन महोदय ने जो जनसंख्या किसी समाज से अलग-अलग अवस्थाओं में होकर गुजरता है, तो इसकी तीन अवस्थाएँ उन्होंने बताई है, जिस दौरान हमें प्रजननता और जन्म और मृत्यु दर में भिन्नता देखने को मिलेगी और समाज भी कैसे एक अशिक्षित समाज से शिक्षित समाज तक प्रवेश करता है। तो नोटेस्टीन ने इसकी तीन अवस्थाएँ बताई हैं। और भी कई विद्वान हैं जिन्होंने इस जनांकिकी संक्रमण की और अलग-अलग अवस्थाओं की बात की है, किसी ने चार, किसी ने पांच, लेकिन वो बहुत अधिक उसमें उन सिद्धांतों में आलोचनाएं हुई हैं। तो हम अपने पाठ्यक्रम के अनुसार, अपने सिलेबस के अनुसार, नोटेस्टीन महोदय के अनुसार जो सर्वाधिक मान्य सिद्धांत है, इसी विषय पर चर्चा करेंगे। तो नोटेस्टीन के अनुसार हम देखते हैं कि जनसंख्या संक्रमण या जनांकिकी संक्रमण का फर्स्ट स्टेज, प्रथम अवस्था जो होती है, इसमें यह देखने को मिलता है कि उच्च जन्म दर होती है और उच्च जन्म दर के साथ साथ उच्च मृत्यु दर भी होती है। अब कारण ये है क्योंकि ये जो समाज होता है वो एक ग्रामीण और खेतीहर समाज होता है। यहाँ पर रहने वाले जो लोग हैं इस समाज में वो अशिक्षित होते हैं, शिक्षा का इनमें अभाव होता है और चूंकि ये एक कृषक समाज है तो ये मानकर चलते हैं कि उसमें बहुत ज़्यादा श्रम की आवश्यकता है, कार्य करने के लिए बहुत सारे हैंड हाथ चाहिए, तो वो जन्म दर को आगे बढ़ाते जाते हैं। मतलब छः बच्चे, आठ बच्चे, दस बच्चे, और उन्हें ये लगता है कि परिवार में सदस्यों की संख्या जितनी अधिक होगी तो उनके लिए वो आय के सोर्स होंगे, उनके साथ वो हाथ बटाने के लिए साथ में चलेंगे और उतने ही ज़्यादा, जितने ज़्यादा लोग काम करेंगे उतने ज़्यादा इनकम के सोर्स उनके विचार से ये होता है। लेकिन चूंकि वो शिक्षा का अभाव है इसलिए उनकी सोच है और ये इस बात को नहीं सोच पाते कि ठीक है सदस्यों की संख्या को बढ़ाएंगे, वो परिवार में आय के सोर्स होंगे, काम करने जाएंगे, तो जितने ज़्यादा लोग काम करने जाएंगे उतनी ज़्यादा आय घर में आएगी। लेकिन भाई आ, उन्हें खाने के लिए, रहने के लिए, उनके जीवन स्तर में सुधार करने के लिए, उनके पोषण के लिए भोजन की भी आवश्यकता होगी, रहने के लिए जगह की भी आवश्यकता होगी, पहनने के लिए कपड़े की भी आवश्यकता होगी। तो ये सबकी पूर्ति भी तो करनी होगी। तो जितनी आय आ नहीं रही है उससे ज़्यादा तो उन पर खर्च करना होगा।
और इसी कारण से हम देखते हैं कि वो उनकी शिक्षा पर ध्यान नहीं दे पाते, क्योंकि घर में पैसे लाना बहुत आवश्यक हो जाता है उनके पालन पोषण के लिए, और वो अशिक्षित रह जाते हैं और जितना पोषण उन्हें, जो जीवन स्तर उन्हें मिलना चाहिए वो जीवन स्तर उन्हें नहीं मिल पाता। तो ये जो समाज होता है, जो फर्स्ट स्टेज में होता है, ये एक पिछड़ी अर्थव्यवस्था वाला और ग्रामीण समाज जिसमें असुविधाएं अधिक मिलती हैं, एक अशिक्षित समाज होता है। यहाँ पर किसी भी उन्नत जो हम टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, कोई भी प्रौद्योगिकी जो है वो विकसित नहीं हो पाती। तो ये फर्स्ट स्टेज होता है। और चूँकि यहाँ पर स्वास्थ्य सुविधाएं जो है वो कम होती हैं, उनका भी अभाव होता है, इसलिए इस अवस्था में या इस समाज में जो इस अवस्था में जो समाज रह रहे हैं वहाँ के लोगों में जीवन प्रत्याशा भी कम मिलती है, और जीवन प्रत्याशा कम मिलती है इसलिए नेचुरली है कि वहाँ पर डेथ रेट या मृत्यु दर भी अधिक मिल, अधिक देखने को मिलती है। तो यही कारण है कि फर्स्ट स्टेज जो होता है वहाँ पर उच्च जन्म दर और उच्च मृत्यु दर मिलती है। अब हम लगभग 200 वर्ष पूर्व के समय की बात करें तो हम ये देखेंगे कि विश्व के लगभग सभी देश जो हैं वो इसी अवस्था में थे। लेकिन अभी हम वर्तमान समय में देखें तो आ, हम ये देखेंगे कि जो बांग्लादेश है, है ना, और बांग्लादेश के साथ ही साथ जितने जो भूमध्य रेखीय क्षेत्र के जो आदिवास आदिवासी प्रधान क्षेत्र हैं वो सभी इसी अवस्था से होकर अभी गुजर रहे हैं। दूसरा स्टेज, सेकंड स्टेज या दूसरी अवस्था हम बात करें तो ये ऐसी अवस्था है जिसमें जब ये अवस्था शुरुआती दौर में होती है, शुरुआती अवस्था इसकी होती है, तो हम देखेंगे यहाँ पर हाई बर्थ रेट मिलता है, मतलब उच्च जन्म दर मिलता है। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता जाता है तो जन्म दर में कमी आती जाती है। क्यों? क्यों कमी आती जाती है? कि समय के गुजरने के बाद जन्म दर भी कम हो रहा है और मृत्यु दर भी कम हो रहा है। हमने देखा था कि पहले वाला जो स्टेज था वो एक पूर्ण रूप से अशिक्षित, मतलब जिसमें शिक्षा का अभाव मिल रहा था, प्रौद्योगिकी बिल्कुल नहीं थी और पूर्ण रूप से एक खेतीहर समाज था। ये समाज जो है वो अब धीरे-धीरे विकास की ओर आगे बढ़ रहा है और सेकंड स्टेज में यही समाज जो है वो दूसरी अवस्था में ही प्रवेश कर रहा है। और जैसे ही ये दूसरी अवस्था में प्रवेश करता है तो इसका मतलब ये है कि इस समाज में अब शिक्षा का स्तर जो है वो पहले जो एकदम अशिक्षित लोग रहते थे, अब यहाँ पर शिक्षा का स्तर बढ़ रहा है, शिक्षा का प्रचार प्रसार हो रहा है। और साथ ही साथ यहाँ पर हम देखेंगे कि जो खेतीहर है या हम खेतीहर समाज की ही बात कर रहे हैं तो कृषि से संबंधित जो विकास है वो यहाँ पर देखने को मिलेंगे। मतलब कृषि में उन्नत उपकरण, आधुनिक उपकरण की बात होगी और जब हम आधुनिक तरीके से कृषि करना सीख जाएँगे तो नेचुरली है कि हम प्रोडक्शन को बढ़ाएँगे, उत्पादन बढ़ाएँगे। उत्पादन बढ़ेगा तो हमारी आय भी बढ़ेगी और आय बढ़ने से हम उस आय को अपने परिवार के लोगों के जीवन स्तर को बढ़ाने में उपयोग कर सकते हैं, उनकी शिक्षा की तरफ ध्यान दे सकते हैं, हम उनकी स्वास्थ्य सुविधाओं की तरफ भी ध्यान दे सकते हैं। तो यही होता है कि जैसे जैसे फर्स्ट स्टेज या प्रथम अवस्था का जो समाज है वो विकास की दशा को, अगली अवस्था को पार करता हुआ जैसे ही दूसरी अवस्था या सेकेंड स्टेज में पहुंचता है तो पहले स्टेज की अपेक्षा हम ये देखेंगे कि वहाँ पर हॉस्पिटलिटी बढ़ गई, स्कूलिंग या शिक्षा की व्यवस्था बढ़ गई, प्रौद्योगिकी जो है उसका थोड़ा विकास हुआ, उन्नत प्रौद्योगिकी आ गई। तब हम देख रहे हैं कि इसके कारण वहाँ पर हमें जन्म दर जो है पहले प्रारंभिक अवस्था में तो बहुत ऊंची जन्म दर मिली थी, अब धीरे-धीरे वो जन्म दर जो है वो आ, उसका प्रतिशत घट रहा है और वो जन्म दर निम्न जन्म दर की ओर आगे बढ़ रही है। तो आ, इस सेकेंड स्टेज के अंतिम अवस्था तक आते आते हम ये देखते हैं कि यहाँ पर मृत्यु दर में तो कमी आती ही है स्वास्थ्य सुविधाओं के विस्तार के कारण, क्योंकि लोगों का, लोगों की जो जीवन प्रत्याशा है वो क्रमशः बढ़ती जाती है और साथ ही साथ लोगों में जागरूकता आती है, जिसके कारण जन्म दर भी जो है वो कम होता जाता है। अब वर्तमान समय में हम बात करें कि भाई हमारे विश्व के कौन-कौन से जो देश हैं वो इस अवस्था में हैं, तो विश्व के लगभग सभी देश, सभी देश ऐसे कौन से विकास, विकासशील जो देश हैं, तो विश्व के पूरे विकासशील देश अभी इसी अवस्था से होकर गुजर रहे हैं। हाँ, जैसे कि आपका पीरू हो गया, केन्या की हम बात करें, श्रीलंका की बात करें, और इसके साथ ही हमारा भारत भी जो है वो अभी इसी जनांकिकी संक्रमण की दूसरी अवस्था से ही गुजर रहा है। अब हम क्रमशः तीसरी अवस्था की ओर बढ़ते हैं, जनांकिकी संक्रमण की तीसरी अवस्था। तो ये आ, संक्रमण की तीसरी और अंतिम अवस्था है। यहाँ पर हम देखेंगे कि जो बर्थ रेट है और डेथ रेट, बी आर और डी आर, जन्म दर और मृत्यु दर, दोनों ही आ, बहुत ही कम हो जाती है, निम्न मिलेगी और इसके साथ जनसंख्या या तो बहुत कम हो जाएगी या फिर आ, जो है स्थिर अवस्था में पहुँच जाएगी, या अगर मिलेगी भी आ, इसमें वृद्धि तो ये बहुत मंद वृद्धि की अवस्था हमें देखने को मिलेगी, क्योंकि जन्म दर और मृत्यु दर दोनों में ही बहुत गिरावट आ गई है, दोनों ही जो है वो बहुत निम्न है। और इसका कारण ये है कि जब ये तीसरी अवस्था तक ये समाज पहुँच गया है तो यहाँ जो रहने वाले लोग हैं वो एक शिक्षित समाज में पहुँच चुके हैं, एक जागरूक समाज में पहुँच चुके हैं और एक ऐसा समाज जो प्रौद्योगिकी के हिसाब से बहुत ही एक उन्नतशील समाज जो है वो बन गया है। तो एक औद्योगिक दृष्टिकोण से विकसित समाज, प्रौद्योगिकी के दृष्टिकोण से विकसित समाज या शिक्षित समाज की जब हम बात करते हैं, हाँ, या हम नगरीय समाज की बात करते हैं, तो हम ये देखेंगे कि नेचुरली है वहाँ पर शिक्षा का बहुत अधिक विस्तार होगा, लोग वहाँ पर जागरूक होंगे। वो इसलिए भी जागरूक होंगे कि भाई उनके परिवार में जितने लोग रह रहे हैं वो इस आ, प्लानिंग से चलेंगे कि हमारे परिवार में इतने ही सदस्य हों जिनका हम उचित पालन पोषण, रख रखाव, उन्हें एक सुरक्षा दे पाएँ और एक अच्छा जीवन स्तर दे पाएँ। इसलिए वो इस प्लानिंग के साथ अपने आ, अपनी फैमिली की प्लानिंग करते हैं कि हमें आ, इतने ही लोगों को रखना है आ, अपने परिवार पर और हमें हम उन्हें एक आ, अच्छा जीवन स्तर जो है वो दें। और यही सब कारण से वहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत अच्छी जो है, चूँकि लोग शिक्षित होंगे तो एक शिक्षित समाज ही एक उन्नतशील प्रौद्योगिकी समाज का विकास कर सकता है। जो समाज शिक्षित ही नहीं है वो टेक्नोलॉजी का उपयोग करना कहाँ से जानेगा। हम शिक्षित हम शिक्षित होंगे, आप शिक्षित होंगे, तभी तो हम इस साइंस और टेक्नोलॉजी को डेवलप कर पाएँगे, विकसित कर पाएँगे। तो चूँकि ये तीसरी अवस्था का जो समाज होता है वो इन सभी अवस्थाओं में बहुत उन्नतशील होता है। हॉस्पिटलिटी शिक्षा बहुत उन्नतशील अवस्था में होती है, जिसके कारण जन्म दर भी निम्न होता है और मृत्यु दर भी बहुत निम्न होती है। यहाँ पर हम देखते हैं कि विश्व के जितने भी विकसित देश हैं, चाहे हम यूएसए की बात कर लें, जापान की बात कर लें, ऐसे जो देश हैं वो अभी जनांकिकी संक्रमण की इसी तीसरी अवस्था में पहुँच चुके हैं।
अब यहाँ पर हमें ग्राफ को थोड़ा समझना होगा। आपके सामने एक ग्राफ डायग्राम दिख रहा होगा और जब आपसे बोर्ड परीक्षा में ये पूछा जाए, इस सिद्धांत के संबंध में पूछा जाए, तो आपको इन तीनों अवस्थाओं का आ, को तो बताना ही है और इन तीनों अवस्थाओं को आपको इस ग्राफ के माध्यम से रिप्रेजेंट करना चाहिए। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक्स, एक्स और वाई एक्सेस दो अक्ष दिख रहे हैं आपको इस ग्राफ में, और वाई एक्सेस में हम दिखा रहे हैं जन्म दर और मृत्यु दर, डेथ रेट और बर्थ रेट को, और एक्स एक्सेस में हम यहाँ पर समय को दिखा रहे हैं। तो हम क्या देख रहे हैं, इस ग्राफ की ऊपरी स्थिति में आप देख रहे हैं कि ये समाज जो है वो पहले फर्स्ट स्टेज में होता है और इस फर्स्ट स्टेज में आपको यहाँ पर दो कर्व दिख रहे हैं और ये दोन, दोनों कर्व एक जो है वो सी बी आर को दिखा रहा है, क्रूड बर्थ रेट को, और दूसरा जो है वो सी डी आर या क्रूड डेथ रेट, जन्म दर और मृत्यु दर, दोनों को ये दोनों कर्व दिखा रहे हैं। और यहाँ देख रहे हैं हम कि जब समाज फर्स्ट स्टेज में है तो ये दोनों कर्व जो हैं ये बहुत ऊपर हैं, इनकी दर जो है वो ऊपर है, वैल्यू अधिक को दिखा रहा है, मतलब उच्च जन्म दर भी मिल रहा है और उच्च मृत्यु दर भी मिल रही है। फिर जैसे जैसे समाज जो है दूसरे स्टेज में प्रवेश करता है, दूसरी अवस्था में, तो हम यहाँ देख रहे हैं कि पहले तो जो बर्थ रेट वाला कर्व है वो थोड़ा ऊपर ही बना हुआ है, मतलब इसकी वैल्यू अधिक है, क्योंकि हमने बात की थी सेकेंड स्टेज की प्रारंभिक अवस्था में पहले जन्म दर उच्च बनी रहती है, तो ये हाई बर्थ रेट को दिखा रहा है। फिर हम देख रहे हैं कि धीरे-धीरे इसमें स्लोप आ रहा है, मतलब ये बर्थ रेट जो है वो गिर रहा है, मतलब बर्थ रेट में या जन्म दर में धीरे-धीरे गिरावट की प्रवृत्ति देखने को मिल रही है, वो कम होता जा रहा है, क्योंकि समाज शिक्षित और एक उन्नतशील समाज जो है वो उसकी तरफ प्रवेश कर रहा है। और डेथ रेट में भी चूंकि शिक्षा का विस्तार, हॉस्पिटलिटी का विस्तार हो रहा है, तो हम दूसरा डेथ रेट वाला कर्व भी देख रहे हैं कि ये भी लगातार इसमें गिरावट की स्थिति बनी हुई है, क्योंकि लोगों की जीवन प्रत्याशा वो अधिक जी रहे हैं, लोगों की आयु बढ़ गई है, हॉस्पिटलिटी या पोषण जो है वो उचित, आ, उचित इसकी व्यवस्था हो गई है इस कारण से। और फिर हम अंतिम देख रहे हैं थर्ड स्टेज में, और थर्ड स्टेज के आते आते हम देख रहे हैं कि ये आपका डेथ रेट और बर्थ रेट दोनों का ही जो कर्व है वो एकदम नीचे आ गया है। और इसका मतलब ये हुआ कि हम यहाँ पर इस स्थिति में तीसरी अवस्था में निम्न जन्म दर है और निम्न मृत्यु दर देखने को मिल रही है। और इसका कारण हमने देखा था कि भाई आ, ये जो समाज है तीसरी अवस्था में आते आते एक सभ्य, शिक्षित और उन्नतशील समाज जो है वो पूर्ण रूपेण बन गया है। और वर्तमान में हम बात कर रहे हैं जैसा कि जितने भी विश्व के विकसित राष्ट्र हैं वो इसी अवस्था की तरफ हैं। तो जब भी आपको ये क्वेश्चन बोर्ड परीक्षा में पूछा जाए तो निश्चित रूप से तीनों अवस्थाओं को बताते हुए आपको उसे इस ग्राफ के माध्यम से भी रिप्रेजेंट करना ही चाहिए। अब ये तो हो गई जनांकिकी संक्रमण की बात, या हमने देखा कि जो जनसंख्या है वो कैसे अलग-अलग अवस्थाओं से होते हुए आ, अलग स्थिति में पहुंचता है। आइए अब हम बात करते हैं आ, माल्थस के जनसंख्या सिद्धांत पर। थॉमस रॉबर्ट माल्थस, इन्होंने अपना जो सिद्धांत है वो सत्रह सौ अंठानवे में दिया था। हाँ, जनसंख्या का जो सिद्धांत है, पॉपुलेशन थ्योरी, और इस सिद्धांत में इन्होंने कहा है कि खाद्य पदार्थ हैं, जो खाद्य पदार्थ होते हैं वो जन खाद्य पदार्थों की तुलना में जनसंख्या जो है वो बहुत तेजी से बढ़ेगी। उन्होंने आगे आने वाले समय में एक भविष्य का एक अनुमान लगाया कि जैसे जैसे आ, समाज में जनसंख्या वृद्धि बहुत तेजी से बढ़ेगी, लेकिन खाद्य पदार्थ या हम ये कहें कि हमारे संसाधन तो सीमित हैं, तो जनसंख्या में जो वृद्धि है वो खाद्य पदार्थों की तुलना में बहुत तेजी से बढ़ेगी। कारण क्या होगा कि खाद्य पदार्थ में उतनी तेजी से बढ़ोतरी नहीं हो रही है, लेकिन जनसंख्या में बहुत अधिक तेजी से वृद्धि हो रही है। तो इसका कारण अकाल, महामारी और अलग-अलग टाइप की जो बीमारियां हैं उसके रूप में ये आ, और उसके कारण अकाल, बीमारी हमने बात की, और चूंकि खाद्य पदार्थ तो सबकी आवश्यकता है, सबके जीवन के लिए आवश्यक है, अनिवार्य है, तो इसके लिए सब में आपस में युद्ध, तो अकाल, महामारी और युद्ध की स्थिति जो है वो बनेगी। और ये सब जब अचानक से घेरेंगे तो इसके कारण जनसंख्या में प्राकृतिक रूप से अचानक जो है वो गिरावट आ जाएगी। सीधे से इसको पहले समझ लेते हैं। भाई जनसंख्या में आ, किसी भी समाज की बात हो रही है, बहुत तेजी से वृद्धि हो रही है, लेकिन संसाधन सीमित हैं और उस मात्रा में खाद्य पदार्थ जो हैं वो आ, उतनी अधिक तेजी से नहीं बढ़े, तो सबको खाद्य पदार्थ की पूर्ति आपूर्ति नहीं हो पा रही है। इसके कारण बहुत सारे लोग आ, अकाल अकाल से मर जाएँगे, महामारियाँ घेर लेंगी और साथ ही साथ भोजन के लिए आपस में एक दूसरे से युद्ध भी होगा। वर्चस्व स्थापित करने के लिए एक दूसरे में आपस में युद्ध में वो भिड़ जाएँगे। और ये अकाल, महामारी और युद्ध के कारण ही आ, ये देखेंगे कि लोग जो है उसमें मारे जाएँगे, मृत्यु दर जो है वो बहुत तेजी से बढ़ेगी और इसके कारण फिर देखा जाएगा कि जनसंख्या में अचानक तेजी से जो है वो गिरावट आ जाएगी। तो माल्थस का कहना था कि जो प्रकृति में जनसंख्या की वृद्धि होती है या हम कहें कि प्राकृतिक रूप से जनसंख्या में बढ़ोतरी हो रही है, तो उसे प्रकृति या नेचर जो है वो खुद ही बैलेंस कर लेती है, है ना, खुद बैलेंस कर लेती है, खुद ही उसमें संतुलन स्थापित करती है। वो किस रूप में? तो अकाल, महामारी और युद्ध, ये सब जब होंगे तो वो ऑटोमेटिक जो जनसंख्या वृद्धि होगी वो एक बैलेंस में आ जाएगी।